Hello friends, welcome to Rakhi's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ Mango Pudding. इसे हम बहुत ही कम चीज़ों से आसानी से बना सकते हैं। यह काफ़ी टेस्टी बनती है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। आइए बच्चों की फेवरेट Mango Pudding बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 500 ml दूध, वन थर्ड कप चीनी, one cup mango pulp, five tablespoon cornflour और मैंगो एसेंस। सबसे पहले गैस ऑन कर पैन में दूध डालें और इसमें से करीब एक कप दूध रख लेंगे और अब इसमें चीनी डालकर बॉईल करेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम पर रखेंगे और इसे बीच-बीच में हिलाते रहेंगे, जिससे कि चीनी जल्दी मेल्ट हो जाए और दूध बॉईल होकर पैन से बाहर ना गिरे। जब तक दूध बॉईल हो रही है, आइए आगे की प्रोसेस करते हैं। एक कप दूध को हमने रख लिया था। अब इस दूध में कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और इसे हैंड बीटर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि इसमें लम्स ना रहे। और अब इसमें मैंगो पल्प डालकर इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंगो पल्प बनाने के लिए आम के छिलके हटाकर इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर पीस कर स्मूथ पेस्ट बना लें। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। दूध बॉईल हो गई है। अब गैस की फ्लेम लो पर रखते हुए इसमें मिक्स किए हुए मैंगो पल्प को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे लगातार हिलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। और साथ ही यह ध्यान दें कि हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है, यह बहुत ही जल्दी पैन की तली से चिपक कर जल सकती है, इसलिए इसे लगातार हिलाते हुए इसे गाढ़ा करेंगे। आप देख सकते हैं कि दो मिनट तक पकाने के बाद यह घोल थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, पर इसे अभी और गाढ़ा करेंगे। अब इसमें वन टीस्पून मैंगो एसेंस डाल देंगे। इससे pudding का कलर व टेस्ट अच्छा आता है। और जो घोल किनारे पर चिपक रही है उसे हटाते हुए इसे हिलाते रहेंगे।
करीब चार से पाँच मिनट तक पकाने के बाद घोल गाढ़ा होकर जमने लगा है और यह इस तरह से गिर रहा है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब एक बाउल लेंगे और इस पर बटर लगा देंगे, जिससे कि pudding को जमने के बाद आसानी से दूसरे प्लेट पर भी निकाल सकते हैं। अब pudding के घोल को जल्दी और गर्म में ही बाउल में डालेंगे, क्योंकि यह बहुत जल्दी जमने लगती है। मैंने इसे दो बाउल में निकाल लिया है। अब इसे हल्का सा टैप टैप कर देंगे, जिससे कि यह बराबर लेवल में आ जाए। और अब इसे ठंडा होने देंगे। यह ठंडी हो चुकी है। अब इसे एल्युमिनियम फॉइल से कवर करके फ्रिज में करीब दो घंटे के लिए रखेंगे, जिससे कि यह ठंडा होकर सेट हो जाए। आप देख सकते हैं कि दो घंटे के बाद यह अच्छे से सेट हो गई है। pudding की प्लेटिंग के लिए अब आम का एक टुकड़ा लेंगे और इसे इस तरह से काट लेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट कर मुझे बताएँ कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी। हमारी Mango Pudding बनकर सर्व करने के लिए तैयार है। Thanks for watching my video.